जै जिनेंद्र, वेलकम टू सुनल्स फुट्जर्ड, आज हम देखेंगे कोरोना आने के बाद हर किसी को इंफेक्शन होता है, तो आप इस चीज का ट्राई कीजेगा, 100% आपको बहुती फरक पड़ेगा और रिलीफ होगा, ये हम नीम के पत्ते ले रहे हैं, कच्चे नीम के पत्ते जो छोटे-छोटे होते हैं, उसे ले लेंगे मुठी भरके, और इसे हम अच्छे से पानी में धो लेंगे, ये देखें, एक दम छोटे-छोटे पत्ते हैं, अगर आपको छोटे-छोटे पत्ते नहीं भी मिले, तो आप बड़े भी ले सकते हो, और इसे हम अच्छे से पानी पूरा निकाल के रख लेंगे और एक बावल में मैं एक पंच हल्दी ले रही हूँ थोड़ा सा जीरा पाउडर है और थोड़ी सी काले मिड़्श पाउडर और फिर हम लेंगे थोड़ा सा सिंधा नमक एड़ करेंगे अगर सिंधा नमक नहीं है तो आप वाइट सॉल्ट भी ले सकते हैं और इसे मैं सिलवट्टे पर पीशूँगी और आपके बास सिलवट्टा नहीं है तो आप मिक्सी के जार में भी पीश सकते हो लेकिन बिना पानी इसे हमें पीशना है और ये देखे, इसे अच्छा सा fine paste बना लेना है, ताकि लेते वक्त अराम से ले सकते हैं इसे, थोड़ा सा खरास जरूर होगा, लेकिन ये कोई भी infection हो तो इसे ठीक हो जाते हैं, और मैं खुद एक corona patient थी, तो मैंने भी personally try किया है, बहुत ही अच्छा result है इसका, तो आप भी इसे try कीजिए, और ये देखे, अब ये ready है, हमारा इतना अच्छा fine paste ready है, इसे हम chocolate के जितना छोटा सा ball बना लेंगे, ये देखे, और ऐसे हम एक, केवल एक bond को हमें लेना है, चॉकलेट के size का है, एक गरम पानी या साधा पानी में भी आप ले सकते हो, एक हफते तक लीजिएगा, और आप खुद मैसूस करोगे, thank you.